जय सिया राम, राधे राधे। आप सभी लोगों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएँ। और एक कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है मेरे पास कि करवा चौथ पूजा में करवे कैसे फेरने हैं, कितने करवे लेने हैं और करवों में क्या भरा जाता है। तो आज हम यही देखेंगे इस वीडियो में। तो देखिए, सबसे पहले तो अगर आपकी चौकी छोटी हो तो थोड़ी जगह बना ले करवे फेरने के लिए, क्योंकि जब आप करवे फेरते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि ये दोनों करवे आपस में टकराने नहीं चाहिए, तो आप थोड़ी जगह बना लें। और देखिए, जो करवे फेरे जाते हैं उसमें जो है कुछ मीठा खाने का भरा जाता है। तो दो करवे लिए जाते हैं, ऐसा कहा जाता है एक करवा आपका खुद का होता है और व्रत करने वाले का, और एक करवा पार्वती मैया का होता है। तो हम पार्वती मैया से करवा बदलते हैं, जैसे उनका अटल सुहाग है उसी तरह से हमारा रहे उसके लिए। करवे आप चाहें तो दोनों मिट्टी के ले सकते हैं, दोनों धातु के ले सकते हैं, या फिर एक धातु का एक मिट्टी का ले सकते हैं। और अगर आप मिट्टी के ले रहे हैं तो आपको हर बार नए करवे लेने होते हैं, और अगर आपके धातु के हैं तो आप उन्हें बार बार यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, आप करवे में चाहे तो अनाज भर सकते हैं या ड्राई फ्रूट भर सकते हैं, चीनी भर सकते हैं, या जो भी आपने खाने का बनाया हो, पूरी पकौड़ी, खीर वगैरह, हलवा वगैरह, वो भर सकते हैं। या देखिए, इस तरह के जो चीनी के करवे आते हैं मीठे, आप वो ले सकते हैं। इसमें खील भरी हुई है, तो आपको दो करवे लेने हैं करवे फेरने के लिए। एक आपका खुद का रहता है और एक हमारा पार्वती मैया का होता है। और जब हम करवे फेर लेते हैं तो पार्वती मैया वाला करवा हमारे पास आ जाता है उनके आशीर्वाद के रूप में, और हमारे वाला जो करवा पार्वती माता के पास जाता है उसे हम किसी को भी दान करते हैं, सासू माँ को या किसी बड़े बुजुर्ग को। तो देखिए, ये जो हम करवे फेरेंगे उन्हें हमें जो है ना सात बार फेरना होता है। आप इस तरीके से सात बार इन्हें बदल के हाथ क्रॉस करके भी फेर सकते हैं या इस तरह से भी फेर सकते हैं। आपको सात बार फेरना है। तो इस तरह से जब आप फेरेंगे ना सात बार तो आपके करवे बदल जाते हैं, यानी कि करवा फेरा जाता है। और इस हिसाब से पार्वती मैया का करवा आपको मिल जाता है और आपका वाला करवा पार्वती माता का हो जाता है। तो जो आपको करवा मिला है उससे तो आप जो है अपना व्रत खोलेंगे, आप खाना वाना और भी खा सकते हैं, लेकिन प्रसाद रूप में उसे आप ग्रहण कर लेंगे। और जो आपका करवा था जो पार्वती माता के पास चला गया है उसे आपको दान करना होता है किसी भी अपने बड़े रिश्ते को, सासू माता को, किसी को भी करें, लेकिन आप याद रखिएगा जिसे भी आप दे रहे हैं वो सुहागन होनी चाहिए। आपको कोई भी नहीं मिलती, ननन नहीं है, सास नहीं है, या आप देना नहीं चाहते, तो उस केस में आप जो है मंदिर में जाके दे के आ सकते हैं। लेकिन आप ये याद रखिएगा कि आपको सुहागन स्त्री को ही देना है। और मान लीजिए आप सासू माँ के साथ ही रहते हैं और ससुर जी नहीं है, सासू माँ सुहागन नहीं है, तो उस केस में आप जो है मंदिर में या किसी भी और को दे के आएंगे, वो अलग दे दीजिएगा आप, मिनसा हुआ अपना, लेकिन सासू माँ को भी साड़ी या कुछ आप जो है पैर छू के दक्षिणा वगैरह ज़रूर दें, यानी कि आपको सासू माँ को भी ना इस तरह से रीता नहीं छोड़ना है, उनको भी ज़रूर दे देना है।
और अगर आपकी सासू माँ दूर रहती हैं, साथ में नहीं रहती हैं और आप उन्हीं को दे के आएंगे तो आप या तो इसमें पताशे भर सकते हैं, चीनी भर सकते हैं या ड्राई फ्रूट भर सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ भर लें जो कि जल्दी से ख़राब ना हो और जब भी आप उनसे मिले या आप किसी के द्वारा उन तक पहुँचाएँ तो वो चीज़ ख़राब ना हो। तो इस तरह से भी आप दे सकते हैं। और इसी के साथ साथ और भी बायना निकाला जाता है सासू माँ के लिए, उसकी भी वीडियो चैनल पे है, उसे भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। और चंद्रमा को अर्घ कैसे देना है, चंद्रमा की पूजा कैसे करनी है, करवा चौथ की पूजा कैसे करनी है, सभी की वीडियो चैनल पे आ चुकी है, उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और आपको ये सरल विधि कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए, चैनल अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय चौथ माता।